The past is where you learn the lesson, the future is where you apply the lesson. ये जो कोट है share market investment में बहुत ही सिग्निफिकेंट रोल प्ले करती है। जब भी आप अपना पैसा किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करते हो तो उसके फ्यूचर को लेकर आप कभी भी 100% श्योर नहीं हो सकते, लेकिन आप उस कंपनी की प्रीवियस परफॉर्मेंस के बेसिस पर ये आइडिया लगा सकते हैं कि वो कंपनी अच्छी है या फिर बुरी है। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है सुशील बजाज, मैंने पीएचडी किया है फाइनेंस के अंदर और मेरा जो आज का वीडियो है वो एक सीरीज़ का पार्ट है जिसका नाम है how to pick stocks. इसी सीरीज़ के अंदर पहले मैं दो वीडियो लेकर आ चुका हूं जिसका लिंक इस वीडियो के ऊपर और नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और आज मैं आपको ये बताने वाला हूं कि जब भी आपने अपना पैसा किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो उस कंपनी की मैनेजमेंट की एफिशिएंसी को चेक करना ना भूलिए और कंपनी की प्रीवियस परफॉर्मेंस को देखना ना भूलिए। आइए समझते हैं कैसे काम करता है। मेरे पास यहाँ दो कंपनीज हैं, टीसीएस और डीएलएफ। टीसीएस IT sector से बिलोंग करती है, डीएलएफ रियल एस्टेट सेक्टर से बिलोंग करती है। जब भी आप अपना पैसा किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करें, सबसे पहले तो ये देखिए उस कंपनी के शेयर प्राइस में फ्लक्चुएशन कितनी ज़्यादा है और प्राइस फ्लक्चुएशन का पता लगाने के लिए हमारे पास जो मेज़र है वो है beta. जैसा आप यहाँ पे देख रहे हैं टीसीएस का जो beta है वो है 0.66 और 0.67 और डीएलएफ का हमारे पास है 1.21 और 1.26। ये वैल्यूज़ इसलिए डिफरेंट हैं क्योंकि हमारे पास दो एक्सचेंजेस हैं, बीएसई और एनएसई, और दोनों एक्सचेंजेस में थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको देखने को मिल सकता है। beta को लेकर हमारा थंब रूल ये कहता है कि अगर किसी कंपनी का beta वन से ज़्यादा है तो वो कंपनी रिस्की है, उस कंपनी के प्राइस में काफ़ी हाई फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिलेंगी। अगर वन से कम है beta तो कंपनी रिलेटिवली स्टेबल मानी जाती है। अगर किसी कंपनी के प्राइस में फ्लक्चुएशन आपको देखने को मिलती है तो शॉर्ट टर्म में ऐसा हो सकता है कि स्पेकुलेटर्स हों वो प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करें, आर्टिफिशियल डिमांड हो या आर्टिफिशियल सप्लाई मार्केट में आए और प्राइस में काफ़ी तेज़ी से अप एंड डाउन हो सकता है। लेकिन लॉन्ग रन के अंदर जो कंपनी का प्राइस है वो हमेशा कंपनी के फंडामेंटल्स को रिफ्लेक्ट करेगा। फंडामेंटल से मेरा मतलब है कंपनी की balance sheet, profit and loss, company की एफिशिएंसी, मतलब मैनेजमेंट कितनी एफिशिएंट है अपने रिसोर्सेज को यूटिलाइज करने को लेकर। तो आपको ये देखना ज़रूरी है जब भी आप अपना पैसा किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करना है। अगर आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो टीसीएस है उसका beta जो है वो लेस देन वन है और जो डीएलएफ है उसका जो beta है वो मोर देन वन है, तो उसके पीछे क्या पॉसिबल रीज़न हो सकते हैं। अगर हम इसको डिटेल में स्टडी करें तो आप देखेंगे कि इसके प्रॉफिट्स के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा हाई फ्लक्चुएशन देखने को मिलेगी as far as DLF is concern. आइए देखते हैं क्या हो रहा है यहाँ पर। अगर हम यह बात करते हैं टीसीएस और डीएलएफ के अंदर, अगर मैं नेट प्रॉफिट के कंपाउंडेड एनुअल growth रेट के बारे में बात करूं तो देखिए यहाँ पे टीसीएस में क्या हो रहा है। अगर मैं 16 से लेकर 2020 तक देखूं तो यहाँ पर जो नेट प्रॉफिट का जो सीएजीआर है, मतलब कि जो कंपाउंडेड एनुअल growth रेट का परसेंटेज है, वो 4.59% से लेके 14.979% के बीच में लाई कर रहा है।
मतलब ऑलमोस्ट हमारे पास 2016 से लेके 20 तक में जो अमाउंट ऑफ फ्लक्चुएशन है या रेंज ऑफ फ्लक्चुएशन है वो समवेयर 10% के बीच में ही चल रही है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर बात करूँ आपके साथ डीएलएफ के बारे में तो देखिए वो minus fifty point six zero percent से लेकर one forty nine परसेंट तक की है। और अगर मैं 2019 को और 2020 को कंपेयर करूँ तो टीसीएस के अंदर जो फ्लक्चुएशन है वो कितनी है, 12.74 से 14.79 परसेंट। और अगर मैं बात करूँ डीएलएफ के बारे में तो देखिए अमाउंट ऑफ फ्लक्चुएशन 19 में 7.36% और 20 में 149%। तो इतना लंबा अगर आप जंप देखेंगे नेट प्रॉफिट परसेंटेज में या growth पैटर्न में, तो उसका जो रिफ्लेक्शन है वो कहीं ना कहीं आपको कंपनी के शेयर प्राइस में देखने को मिलेगा। और अगर मैं 16 को देखूं डीएलएफ के अंदर, देखिए 16 के अंदर 68.55% का growth रेट था और 17 में एकदम माइनस ट्वेंटी पॉइंट थ्री फोर हो गया और उससे नेक्स्ट ईयर वो और कम हो गया, वो minus fifty point six zero हो गया। तो इससे क्या होगा, इन्वेस्टर का जो कॉन्फिडेंस है वो कंपनी से चला जाएगा, वो एकदम मार्केट में शेयर को सेल करेगा और एकदम सप्लाई का प्रेशर इंक्रीज होगा और प्राइस वो फ्री फॉल ले लेगा और डाउन चला जाएगा। तो इतना हाई फ्लक्चुएशन अगर कंपनी के प्रॉफिट के growth रेट में होगा तो इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस तो लूज होगा ही होगा। आइए समझते हैं इसको थोड़ा एक और एग्जांपल से। ये देखिए नेट प्रॉफिट मार्जिन, टीसीएस की बात करें तो आप नेट प्रॉफिट मार्जिन देखेंगे तो कहाँ लाई कर रहा है, समवेयर अराउंड 25%, मतलब कि 24.40% से लेके 26.87% का ओवरऑल रेंज है 2016 से लेके 2020 तक का, और 2020 में वो 25.33% है। और ये देखिए डीएलएफ के केस के अंदर हमारे पास जो रेंज दे रखा है वो 11.95% से लेके 95.54% का हमारे पास रेंज दे रखा है। तो यहाँ पर आप देख ही रहे होंगे कि जो प्रॉफिट के अंदर फ्लक्चुएशन है डीएलएफ के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा हाई है और इन्वेस्टर हमेशा ये देखता है कि कंपनी कितना प्रॉफिट अर्न कर रही है और अकॉर्डिंग टू प्रॉफिट इन्वेस्टर जो है वो अपना कॉन्फिडेंस मेंटेन कर पाता है किसी कंपनी के अंदर। तो जब भी आप अपना पैसा किसी कंपनी में इन्वेस्ट करें तो कंपनी के प्रॉफिट मार्जिन को तो देखिए ही देखिए, बट जो उसके प्रॉफिट मार्जिन में चेंजेस हो रहे हैं उसको भी जरूर देखिए कि जो अमाउंट ऑफ चेंज है वो कितना है। अगर आप देखेंगे चेंज माइनस से एकदम प्लस में चला गया, जैसे माइनस फिफ्टी परसेंट था और एकदम एक या दो सालों में वो वन फोर्टी नाइन परसेंट हो गया, तो अमाउंट ऑफ फ्लक्चुएशन अगर इतना ज़्यादा होगा तो प्राइस भी बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करने वाला है। इतना ज़्यादा फ्लक्चुएशन नहीं होना चाहिए। जैसा आप टीसीएस में देख रहे हैं फ्लक्चुएशन है, लेकिन आप देखेंगे बहुत ही कम हो रहा है, जो कि इजीली इन्वेस्टर डाइजेस्ट कर सकता है।
इसके अलावा आपको जब भी अपना पैसा किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो उस कंपनी की मैनेजमेंट को भी जरूर चेक कीजिए, वो कितनी एफिशिएंट है। और मैनेजमेंट की एफिशिएंसी को चेक करने के लिए तीन रेशोज हमारे पास अवेलेबल हैं। एक है रिटर्न ऑन नेटवर्थ और equity, return on capital employed और I can say R O C E और Return on Assets. आइए वन बाय वन समझते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं टीसीएस के बारे में। आप यहाँ देख रहे हैं return on equity दे रखी है 2020 में 44.72%। इसका मतलब यहाँ पर क्या है कि जिन भी शेयर होल्डर्स ने टीसीएस के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट किया है, मतलब जिन लोगों ने अपना पैसा टीसीएस को दिया और बदले में shares लिए, ओनली शेयर होल्डर्स की बात कर रहा हूँ, उस पैसे को टीसीएस कैसे यूज कर रही है अपने बिजनेस के अंदर, कितनी एफिशिएंटली यूज कर रही है, या फिर उस पैसे को टीसीएस यूज करके कितना पैसा जनरेट कर पा रही है। तो यहाँ पर Return on Equity क्या आ रहा है 44.72%। इन अदर वर्ड्स कि अगर कंपनी 100 रुपीज इन्वेस्ट करती है तो उसके पीछे 44.72 रुपीज अर्न कर रही है। लेकिन अगर मैं यहाँ बात करूँ डीएलएफ के बारे में, तो डीएलएफ शेयर होल्डर के पैसे को किस तरह से यूज कर रही है। अगर आप मार्च 2020 की बात करें तो यहाँ पर वो शेयर होल्डर के पैसे को अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करके सिर्फ 8.44% की रिटर्न जनरेट कर पा रही है। फिर हम बात करते हैं Return on Capital Employed के बारे में। Return on Capital Employed और Return on Equity में डिफरेंस क्या है कि जो Return on Equity है वो सिर्फ और सिर्फ इक्विटी शेयर होल्डर का पैसे को कंसीडर करती है, मतलब कि कंपनी ने जो शेयर होल्डर के पैसा है उसको इन्वेस्ट करके कितना रिटर्न जनरेट किया। लेकिन Return on Capital Employed दो रिसोर्सेज को लेकर चलती है, एक तो शेयर होल्डर का पैसा, दूसरा जो कंपनी ने बोरो किया हुआ है, जैसे बैंक से कोई लोन लिया हुआ है उस पैसे को भी बिजनेस में इन्वेस्ट किया हुआ है, तो share holder plus borrowed money, share holder का पैसा और जो पैसा बोरो किया हुआ है दोनों को क्लब करके उन्होंने बिजनेस में इन्वेस्ट किया और कितना इनकम जनरेट किया। तो टीसीएस ने शेयर होल्डर के पैसे को और जो पैसा लोन में लिया हुआ है उन दोनों को क्लब करके इन्वेस्ट किया बिजनेस में और जो 2020 में रिटर्न जनरेट किया है वो है 52.79%। और अगर मैं यहाँ बात करूँ डीएलएफ के बारे में तो इनका जो रिटर्न है शेयर होल्डर्स के पैसे का और बोरोड फंड्स के पैसे का रिटर्न इन्वेस्ट करने पे जो आया वो आया 9.49% ओनली। अगर हम बात करते हैं Return on Assets के बारे में, Return on Assets से हमारा मतलब है कि कंपनी के पास जो खुद की एसेट्स हैं वो उसको कितना ऑप्टिमम यूटिलाइज कर पा रही हैं और कितनी रिटर्न जनरेट कर पा रही हैं। जो टीसीएस है वो अपनी एसेट्स को प्रॉपरली यूज करके 31.68% की रिटर्न जनरेट कर रही है। और यहाँ पर हमारे पास जो डीएलएफ है उन्होंने 2020 में अपनी एसेट्स को यूटिलाइज करके ओनली 5.37% की रिटर्न जनरेट की है। तो यहाँ से आपको ये पता लगता है कि मैनेजमेंट कितनी एफिशिएंट है।
अगर अच्छी मैनेजमेंट होगी, समझदार मैनेजमेंट होगी, एफिशिएंट होगी, जिसका विज़न बड़ा क्लियर होगा, वो फंड्स का प्रॉपर यूटिलाइजेशन करेगी। और अगर अच्छा यूटिलाइजेशन करेगी तो अच्छी इनकम जनरेट करेगी। अच्छी इनकम जनरेट करेगी तो इन्वेस्टर का कॉन्फिडेंस उस कंपनी में इंक्रीज होगा, वो इतनी ईजिली कंपनी को छोड़ के नहीं जाएगा। और अच्छी इनकम के कारण इन्वेस्टर को डिविडेंड भी अच्छा मिलने की पॉसिबिलिटी रहेगी, कंपनी के growth की अपॉर्चुनिटी भी काफ़ी ज़्यादा रहेगी और ओवरऑल इन्वेस्टर को प्रॉफिट होगा। तो जब भी आपने अपना पैसा किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो इन रेशोज़ को कभी इग्नोर नहीं करना। इन रेशोज़ के अंदर बहुत सारी हिडन इंफॉर्मेशन है, स्पेशली मैनेजमेंट की एफिशिएंसी। और जब भी आप अपना पैसा किसी कंपनी में इन्वेस्ट करें तो करंट ईयर के प्रॉफिट को मत देखिए, आप उसके प्रीवियस ईयर के प्रॉफिट्स को देखिए और ये देखिए कि उसका growth पैटर्न क्या है। ऐसा तो नहीं है कि वो पहले माइनस में था और एकदम ही बहुत ज़्यादा जंप करके प्लस में आ गया तो कंपनी अच्छी नहीं है, वो कंपनी डेंजरस है। इतना हाई फ्लक्चुएशन अगर कंपनी के प्रॉफिट्स के अंदर हो रहा है तो मतलब वो कंपनी साइक्लिकल नेचर की कंपनी है और ऐसी कंपनी से दूर रहना ही बेटर रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you so much for watching.